प्रिंस्टिपल पर महला टीटर से बद सलूकी करने के रोब में पुलिस द्वारा मामला तर्थ कर लिया है प्रिंस्टिपल पर मामला तर्थ किया गया है प्रिंस्टिपल प्रिंस्टिपल प्रदीव खनकवाल की गिर्फतारी के लिए पुलिस द्वारा लगातार छापे मारी की जा रही है लेकिन पुलिस डिफ्स से प्रिंसिपल खनकवाल बाहर बता जा रहा है इस मामले में राजी नमा के प्रयास भी किये जा रहे हैं आपको बता दें कि जुलाई महीने में प्रिंसिपल परदीप खनकवाल पर स्कूल की महला जापकों ने बदसलुकी करने असलील बाते करने वे उनके कपड़ों रंग को लेकर कोमेंट करने सबंदी एक शिकायत पुलिस को दी थी जिस पर पुलिस ने जाख पूरी होने के बाद प्रिंसिपल परदीर खरणगवाल के खलाब मामला दत कभी है उनकी अभी तक गिरफतारी नहीं हो पाई है हम लगापदार आपको कवरे दिखा रहे हैं बने रहे मर्सा देख तेरे मारा चैनल हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले सर की ना है तो टाजी मेरा ना करदीप सेंग मैथ लेक्चरार सकावी सीले स्काड़ी स्कूलर नहीं वरा शेक्षबा सर प्रिंसिपल प्रदीप खनगवाल ते परचा दर्जी किता है पुलीज ने हां जी सर ओस कारवाई तो संतूष्ट होई तुसी सिरीप प्रदीप कमार जी खनगवाल तो बीजीपी दौफ्तर मौलीतों मिती शबी नौन को यर तारा नूँ आयपोन संधेशन साथ वाक वाक तरामा ते नसो चरवंजा तेनसो चरवंजा यह आई सब्सक्राइब नहीं है की मांग कर दियो सरकार तो दुस्य सबंद चाहिए सब्सक्राइब कर दियों है सर उनने टीचर निल्ट सलूकी की ती उनना चली शबदावली वर्ती ते स्रफ बदली ही उन्दा एक सर सुलीशन है प्रिंसिपर सब्सार हमारे साथ बहुत बुरा करते थे अशलील बोलते थे बुड़े श्रब्द बोलते जो हम वीडिया के सामने नहीं बोल सकते किस तरह का दुर्वेवारा आपके साथ किया जाता था वो हमारे जैसे कपड़ों पे रंगों पे हर चीज पर कमेंट करते थे जिसे हम बहुत ज़्यादा मानसी परिशान है आपने इसकी शिकायत कभी विभाद को या किसी पुलिस में या अधिकारी में की थी? नहीं पहले हमने कभी पहले नहीं की पर तेरा तरीक को हमने उच्च अधिकारियों तो किस चीज की शिकायत की दर्ज करवाई हुई है पर जैसे ही उन्हें प्रिंचिपल सर जी को इन सब जीजों का पता चला कि कि मेरे किलाब कोई इन्होंने शिकायत दर्ज करवाई हैं तो उन्हें हम पे गलत इलजाम लगाने शुरू करती है औरु ने में आया कि वो और त्यारी करें कि और ने जाती हमारे साथ हूई है उन्होंने हमें अप्शब्द गोले हैं हमारे सारे स्टाफ को रंगों पी कपड़ों पी कमेंट गंदे-गंदे करती जी आप बताएं क्या मुद्धा क्या नाम है आपका संगिता रानी पंजाबी मिस्ट्रस हम मांग करें हैं कि प्रिंसिपल साफ को सक्ट से सक्ट सजा दी ज जाए ताकि जो स्कूल का महौल है वो ठीक हो सके और हम बच्चों को और अच्छी तरह से बढ़ा सके जी आप बताएं आपका क्या नाम है पुल्विंद्र कर पंजाबी मिस्ट्रस किस तरह से आपको मांसिक तूप से परिशान किया जाता था उसके बारे में बताएं जही क से परेशान हो जाते थे और आकर बाद में अपने स्टाफ से डिस्कस करते थे के ऐसा किया जाए ऐसा मुझ से कहा गया यह स्कूल का स्टाफ क्या नाम है आपका मैंडम क्या मामला था हमें जानकरी देंपूली सर्श प्रिंसिकल सर हमेशा ही अकसर ही टीचर्ज नू मलब पते शब्द बोल दे सी खच खच बद दिमाग मुटा दिमाग असी पड़ा रहे हुंदे सी फिर भी कह रहे सी कि इतुसी पड़ाउंदे निफए ऐस तरी के दे शब्द बोले जारे सी हुन सानु तमकियां जितियां जारी है तक सी हुन बोर जादा मानसिक तोड़ते प्रभावित हो रही है जी हमें बताए क्या मामला है उनकी तरफ से हमें बहुत सारी धंकियां दी जारी है शोशल मीडिया में वह बहुत सारे जो गलत इलजाम लगा रहे हैं हमारे उपर जो की बिल्कुल सरासर जूट है उनकी जो कोई भी अगर वो उनके पास कोई हमारी तरफ से जैसे बोलना जा रहा है कि ये पढ़ाते नहीं है कुछ है तो फिर कोई सबूत दे हमारे रिजल्ट कैसे 100% आगे हमारा पिछला रिकॉर्ड देखें या हमारे जो भी अक्टिविटीज है वो तब कैसे सैटिस्ट प्रेक्टरी लिख देते थे कि बिल्कुल सही चल रहा है स्टाफ थोड़े दिन पहले ही उन्होंने यूट्यूब पर अपनी वीडियो डाली थी कि मेरा सारा स्टाफ इतना गॉप्रेटिव और इतना संतोष जनक कार्या कर रहा है कि मैं बहुत खुश हूँ और अब ऐसे क जाने और हम इंसाफ चाते हैं कि सच का साथ दिया जाए जूटे जो इलजाम है वो वापिस लिए जाए जी यह कहरे हैं कि अच्छी बढ़ाई चल रही थी लेकिन मेंटली जो परेशान किया जारा था हर बाते हर बार पे तंकियां दी जारी थी कि अगर ऐसा करोगे तो कि पे कार दी जाएगा टीचर एक लास में एक मिनट भी लेड होता है तो उन्हें बच्चों के सामने उन्हें डांटा जाता अच्छी दर ऐसे कि आपकी मैं पे कार दूंगा आपको पढ़ानी के अक्कल नहीं है आप इदर जा रहे हो उदर जा रहे हो कि इदर नहीं जा र लेकिन ऐसी बाते बहुत बोल के बच्चों सुना आपने उस समय टीचर्स द्वारा किस तरह से प्रिंसिपल परदीप घंगवाल के खिलाफ अरोब लगाए गए थे इनका कहना था कि प्रिंसिपल परदीप घंगवाल उसे बदसलूकी करते हैं उसे अश्रील भाशा में ब किसी भी प्रकार का ब्यान देने से साफ इंकार कर दिया गया उनका कहना था कि वे कैमरे के सामने किसी भी प्रकार का ब्यान नहीं दे सकते जबकि स्कूल के कद्याबक गुर्दीप सिंग ने इस मामले में खुल कर कैमरे के सामने ब्यान दिया उनका कहना था कि प्रदीप घ ठाना अरनेवाला के प्रभारी वेद प्रकाश शर्मा से भी बादचित की उन्होंने कहा कि प्रिंसीपल प्रदीप खनगवाल के खलाव मामला दर्ज कर लिया गया है SSB फाजिल का के देश पर यह मामला दर्द किया गया है प्रिंसिपल परदीप खनगवाल की गिरफतारी के लिए पुलिस द्वरा लगाता छापे मरी की जा रही है अध्यापकों पर राजी नामा का दबाव भी बनाया जा रहा है इतना ही नहीं यह भी पता चला की विभाग द्वारा उनकी प्रमोशन को रद कर दिये गया है लेकिन इसकी अधिकारिक पुष्टिय भी नहीं हो पाई है प्रिंसिपल प्रदीब खनगवाल अभी तक अपनी ड्यूटी पर नहीं पहुचे है इस पूरे घटना करम पर जब प्रिंसिपल प्रदीब खनगवाल से बात करने चाही तो वे उपलब्द नहीं हुए उनका फोन आउट ओफ कवरे जेरिया बता रहा था जिसके चलते उनका ब्यान नहीं लिया जासका